किसान मित्रों नमस्कार, मैं हूं आशीष वर्मा। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल देहाती किसान साथी में। किसान भाइयों, आज हम आ गए हैं अपने प्लाट पर जहां पर धान की फसल लगी हुई है। ये पूरा प्लाट देख रहे हैं, ये चालीस बीघे का प्लाट है और पूरे खेत में धान की रोपाई कर रखी है। वैरायटी की बात करें तो इकसठ उनतीस गोल्ड, इकसठ उनतीस गोल्ड जो धान की वैरायटी है, सबसे अच्छी पैदावार देने वाली वैरायटी है, उसकी रोपाई कर रखी है और इसमें डीएपी पड़ चुकी है और पहली यूरिया जो है खाद वो पड़ चुकी है। आप धान देख रहे हैं यहाँ पर जो कल्ले आपको दिखा रहे हैं, ये देखिए कल्लों की संख्या कितनी हो चुकी है। तो पूरे धान में पहली खाद में यूरिया के साथ क्या-क्या डाला है, पूरी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। किसान भाइयों, धान रोपाई होने के बाद सबसे पहले पौधा हमारा तीन से चार दिन में मिट्टी से जड़ को पकड़ लेता है। इसके बाद आपको यहाँ पर डीएपी खाद डालने की ज़रूरत होती है। कुछ क्षेत्रों में किसान भाइयों क्या होता है कि जब लास्ट जुताई कर लेते हैं वहाँ पर डीएपी खाद डाल देते हैं, लेकिन हमारे क्षेत्र में किसान भाइयों जो धान की रोपाई हो जाती है इसके बाद डीएपी खाद डालते हैं। तो डीएपी खाद की डोज की बात करें तो आठ से दस केजी प्रति बीघा के हिसाब से, यानी एक एकड़ में एक बोरी पर्याप्त है। और इसके बाद लगभग जब धान की रोपाई हमारी 10 से 12 दिन के स्टेज पर पहुंच जाती है, यानी इस समय जो प्राइमरी स्टेज होती है, वहां पर आपको यूरिया नाइट्रोजन धान की फसल में सबसे अहम रोल निभाता है, क्योंकि नाइट्रोजन से पौधे की बढ़वार भी अच्छी प्रकार से होती है, पौधे में हरापन वो भी पौधा स्वस्थ बना रहता है। तो नाइट्रोजन के संग जो और तत्व मिलाने की ज़रूरत होती है, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स तत्व होते हैं, उसके संग आपको जिंक मिलानी है। जिंक में मैंने पहले ही वीडियो में बताया है कि आपको जिंक यहाँ पर 33 परसेंट वाली भी आती है, 21 परसेंट वाली भी आती है, कई फॉर्म में जिंक आती है। तो सबसे पहले आपको जिंक जो मोनो जिंक आती है 33 परसेंट वाली, आपको मार्केट में आसानी के साथ मिल जाएगी। उसकी मात्रा की बात करें तो तीन से चार किलोग्राम या पाँच किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लेना है। तो नाइट्रोजन के संग जो और तत्व मिलाने की ज़रूरत होती है, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स तत्व होते हैं, उसके संग आपको जिंक मिलानी है। जिंक में मैंने पहले ही वीडियो में बताया है कि आपको जिंक यहाँ पर 33 परसेंट वाली भी आती है, 21 परसेंट वाली भी आती है, कई फॉर्म में जिंक आती है। तो सबसे पहले आपको जिंक जो मोनो जिंक आती है 33 परसेंट वाली, आपको मार्केट में आसानी के साथ मिल जाएगी। उसकी मात्रा की बात करें तो तीन से चार किलोग्राम या पाँच किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लेना है। साथ में मोनोजिंक में सल्फ़र की मात्रा पंद्रह पंद्रह परसेंट पाई जाती है, वो भी अच्छे से काम करती है। सल्फ़र जब अपने धान की फसल में डाल देते हैं तो यूरिया की जो क्षमता है और ज़्यादा लंबे समय तक बढ़ जाती है। सल्फ़र एक प्रकार से वहाँ पर फंगिसाइड का भी काम करता है। सल्फ़र से आप देखते होंगे जब धान की रोपाई करते हैं तो ऊपर की मिट्टी एकदम से वहाँ पर सेट हो जाती है, मतलब ज़मीन कड़ी हो जाती है। आप पैर रखते होंगे तो पूरी तरह से जब मिट्टी हमारी सूख जाती है, एक बार पानी भर देते होंगे तो नीचे की ओर पैर धंसता नहीं है। तो ऐसे जो सल्फ़र डालने से किसान भाइयों वहाँ क्या होता है कि ज़मीन में छिद्र हो जाते हैं। छिद्र से जो पौधे तक फास्फोरस और नाइट्रोजन पहुँचाने का काम किसान भाइयों सल्फ़र सबसे अच्छा करता है। तो इसलिए आपको सल्फ़र की मात्रा यहाँ पर तीन से चार केजी प्रति एकड़ के हिसाब से आपको ले लेना है। और बात करेंगे तीसरे प्रोडक्ट की। तीसरे प्रोडक्ट में किसान भाइयों आपको यहाँ पर लेना है जो दीमक की समस्या किसान भाइयों होती है। खेत में बहुत ज़्यादा कीड़े भी हो जाते हैं, कभी-कभी देखते होंगे जो दीमक के जड़ हमारी काट देते हैं, ऊपर से पौधा हमारा सूखने लगता है। ये समस्या किसान भाइयों आ जाती है। तो इसके लिए मार्केट में हमारी उपलब्ध है, कार्टाप ले सकते हैं, बायर कंपनी की रीजन ले सकते हैं, वर्टिको ले सकते हैं, फर्टेरा ले सकते हैं। इनमें से किसी एक कीटनाशक को आपको ले लेना है। और मात्रा की बात करें तो यहाँ पर पाँच के जी आपको मतलब एक एकड़ के लिए पर्याप्त है। और ये सारे प्रोडक्ट को आपको आपस में यूरिया में अच्छी प्रकार से मिला लेना है। मिलाने के बाद किसान भाइयों यहाँ पर आपको बुआई कर देना है। बुआई करते समय आपको विशेष ध्यान देना है कि खेत में पर्याप्त से मतलब खेत में ज़्यादा से ज़्यादा पानी ना हो। पानी ज़्यादा होगा तो जब यूरिया हमारी है लीच डाउन में, यानी ज़मीन की सतह के नीचे चली जाएगी और हमारी यूरिया जो है पौधों तक नहीं पहुंच पाएगी। इससे आपको खेत में ज़्यादा पानी भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा वहाँ पर खेत में पानी कम भी नहीं होना चाहिए, यानी नमी मात्र होनी चाहिए। इसके बाद दो तीन दिन के बाद आपको पानी खेत में चला देना है, बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं भरना है। इससे क्या होगा, पानी ज़्यादा हो जाता है तो ए, मतलब यूरिया जो हमारी है अच्छे प्रकार से वहाँ पर उसका रिजल्ट नहीं मिल पाता है। तो यहाँ पर इस प्रकार से अपने धान की फसल में ये सब आपको काम कर लेते हैं तो धान की फसल से अच्छे से कल्ले आएंगे, कल्लों का विकास भी अच्छे से होगा और धान में जो बढ़वार है, जो ग्रोथ है, पौधे की विकास है, वो भी अच्छे से देखने को मिलेगा। तो किसान भाइयों नीचे आप कमेंट करके बताइए कि आपकी धान की फसल कितने दिन की हो गई है और उसमें कल्लों की संख्या अभी तक ज़्यादा हुई है नहीं हुई है। तो इसके बारे में पूरी जानकारी हम आपको विस्तार से बताएंगे। तो किसी प्रकार की समस्या हो तो नीचे कमेंट कीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।